प्यारे बच्चों, आप सभी लॉकडाउन के कारण अपने अपने घरों में हैं। ऐसे समय में हम लेकर आए हैं आपके लिए डिजी साथ कार्यक्रम। इसके माध्यम से आप प्रत्येक दिन सोमवार से शुक्रवार तक पूर्वाह्न 10 से 12 तथा अपराह्न 1 से 2 बजे तक अपने अपने कक्षाओं के अनुरूप कार्यक्रम देख सकेंगे। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग, झारखंड। जोहार जेसीईआरटी की डिजिटल शाला में आपका स्वागत है। आज के सत्र में हम कक्षा आठ के रसायन विज्ञान विषय के पाठ, दहन और ज्वाला के बारे में जानेंगे।
नमस्कार, जोहार। आइए आज हम लोग वर्ग आठ, पाठ संख्या सात, दहन और ज्वाला के बारे में जानते हैं। आप अपने आसपास बहुत सी जलती हुई वस्तुओं को देखते हैं। कुछ वस्तुएँ ज्वाला के साथ जलती हैं, कुछ वस्तुएँ बिना ज्वाला के। जलने के रासायनिक प्रक्रम को समझने के लिए आइए पाठ संख्या सात, दहन और ज्वाला का अध्ययन करते हैं। तो चलिए सबसे पहले आसपास की वस्तुओं के साथ कुछ क्रियाकलाप करते हैं। इस क्रियाकलाप को देखने करने के लिए कुछ सामग्रियों को हमने लिया है। आइए एक एक करके उन सामग्रियों को देखते हैं कि हमारे पास कौन-कौन सी सामग्रियां हैं। ये देखिए, ये कांच का टुकड़ा, ये कांच का टुकड़ा हमने लिया है। इसके साथ भी हम प्रयोग करके देखेंगे। इसे आपने पहचान लिया होगा, यह है कागज़ का टुकड़ा। ये कागज़ का टुकड़ा है, इसे तो आप भली भांति पहचानते होंगे। ये माचिस की तीली, ये है पत्थर का टुकड़ा, ये है कास्ट कोयला, लकड़ी का कोयला, जला हुआ लकड़ी का जो कोयला जिसे हम कहते हैं वो कास्ट कोयला कहते हैं, वो है। ये कील है, कांटी, लोहे की कील जिसे हम बोलते हैं। ये थोड़ा, ये कांटी बड़ी है। ये एक लकड़ी का टुकड़ा है। आसपास आप बहुत सारे लकड़ी के टुकड़े मैं आसपास से ही लेके आया हूँ। ये स्ट्रॉ है और ये है मैग्नीशियम का फीता, जिसे आपने सातवीं कक्षा में इसे देखा होगा, इसे जला करके भी देखा होगा।
आइए, और यहाँ है हमारे पास स्पिरिट लैंप, इसके अंदर स्पिरिट है और इसी से हम लोग इन पदार्थों को एक एक करके देखते हैं कैसे ये दहन में हमारी मदद करता है। एक एक करके देखेंगे। हम सबसे पहले स्पिरिट लैंप को जलाते हैं। आप ध्यान से देखिएगा कि क्या हो रहा है। पहले हमने लिया था कांच, कांच के टुकड़े को जलाने की कोशिश कर रहा हूं मैं। देखिए क्या हो रहा है। ये अभी तक नहीं जला। इसको अब मैं रख देता हूँ। अब ज़रा कागज़ के टुकड़े को जला के देखता हूँ। आप देखिए क्या हो रहा है। ये क्या हुआ, ये जल रहा है। ये क्या निकल रहा है, ज्वाला। इससे ज्वाला निकल रही है, तो ज्वाला के साथ ये जलता है। अब इसको थोड़ा सा मैं बुझा देता हूँ क्योंकि सावधानी भी बरतनी है। अब मैं इस माचिस की तीली को ले रहा हूँ, इसको देखिएगा। इसके ऊपर जो फास्फोरस है इसके कारण तेज़ी से जला और ये लकड़ी फिर इसके बाद जो माचिस की तीली की लकड़ी वो भी जल रहा है और ये भी ज्वाला के साथ जल रहा है। अब इस पत्थर के टुकड़े को जला के देखा जाए। आपको पता होगा पत्थर के टुकड़े को जलाने से कोई ज्वाला नहीं निकली। देखिए, अब इसे रखते हैं। अब ये हमारा काष्ठ का कोयला है, इसको जलाने का प्रयास करते हैं। ये भी ज्वाला के साथ देखिए ये जल रहा है, इसमें से भी ज्वाला निकल रही है। अब इसको भी बुझा लेते हैं। ये हमारा कील है, लोहे की कील, जल नहीं रहा है। यहाँ जलाने समय इन सब चीज़ों को देखिएगा, मैं हाथ से नहीं पकड़ा हूँ, चिमटे से पकड़ा हूँ। क्या कारण हो सकता है? चिमटे से पकड़ने का कारण हो सकता है इस, ये इसमें ऊष्मा का संचरण हो जाएगा और ये गर्म होने से हमारी हाथ को खतरा हो सकता है, उंगलियों को खतरा हो सकता है। ये भी नहीं जल रहा है, इसमें कोई ज्वाला उत्पन्न नहीं हो रही है। अब ज़रा इस लकड़ी के टुकड़े को देखते हैं, ये भी ये जल गया। इसमें ध्यान देने की बात है, इसके हम फिर बुझा लेते हैं और दूसरी सामग्री को लेते हैं। ये देखते हैं, ये भी जल रहा है और पिघल के नीचे भी गिर रहा है। अब इसको भी मैं बुझा देता हूँ, इसमें भी ज्वाला उत्पन्न हुई। ये अंतिम सामग्री है हमारे पास, मैग्नीशियम का फीता। इसको भी जलाने का प्रयास करते हैं हम लोग। देखिए ये, ये पूरी ज्वाला के साथ, प्रकाश के साथ जल रहा है। और ये मैग्नीशियम ऑक्साइड ये नीचे गिर के बन जाता है, नीचे इसकी राख को मैग्नीशियम ऑक्साइड के रूप में कहते हैं। तो आपने देखा जो हमने सामग्री ली, इसमें कुछ पदार्थ जले, जिसमें ज्वाला भी उत्पन्न हुई। तो जो पदार्थ जलने लगा, ज्वाला उत्पन्न हुई, उसे हम लोग दाह्य पदार्थ कहते हैं। और जिसमें ज्वाला उत्पन्न नहीं हो पाई, उसे हम लोग अदाह्य पदार्थ कहते हैं। अब आप इनको वर्गीकरण करिएगा कि ये इसमें जो हमारी सामग्री हमने जिस जिन जिन सामग्रियों को लिया है, कौन दाह्य है और कौन अदाह्य है। आपने क्रियाकलाप एक में देखा, जो पदार्थ जलकर उष्मा और प्रकाश देते हैं उन्हें दहनशील या दाह्य पदार्थ कहते हैं। इन्हें ईंधन भी कहते हैं। जो पदार्थ नहीं जलते हैं उन्हें अदहनशील या अदाह्य पदार्थ कहते हैं। अब हम दहन को परिभाषित करते हैं। दहन वह रासायनिक प्रक्रम जिसमें पदार्थ ऑक्सीजन से अभिक्रिया कर ऊष्मा देता है, दहन कहलाता है। कभी-कभी दहन के समय ज्वाला के रूप में या एक लौ के रूप में प्रकाश भी उत्पन्न होता है। आइए दहन को और बेहतर ढंग से समझने के लिए आपके पाठ्यपुस्तक में दी गई क्रियाकलाप दो को करके देखते हैं। इसके लिए एक मोमबत्ती ले लेते हैं, इस मोमबत्ती को जलाते हैं। मोमबत्ती हम लोगों ने जला दी। अब इसके ऊपर हम एक कांच का खुले मुंह का जार लेकर के इसके ऊपर रख सकते हैं। मेरे पास एक बोतल का, जिसका दो, दोनों सिरा खुला हुआ है, प्लास्टिक का बोतल था, उसे मैंने काटा है, उसको रख करके देखते हैं।
क्या हो रहा है? ये मोमबत्ती अभी भी जल रही है। क्यों? अनुमान लगाइए, सोचिए ऐसा क्यों हो रहा है। मैंने इसके नीचे गुटके को रखा है, ये स्थान और ये स्थान हमारा खाली है। यहाँ से इसको वायु मिल रही है, वायु में ऑक्सीजन है और वो ऑक्सीजन जलने में सहायता करती है, इसलिए इसको ये हमारा मोमबत्ती जल रही है। अब आइए ज़रा देखते हैं, इसको हटाते हैं और तब क्या होता है। इसको ज़रा हटा के देखते हैं, ऐसे रखते हैं, अब क्या हो रहा है। मोमबत्ती अभी भी जल रही है, इसके ज्वाला में कोई परिवर्तन महसूस हो रहा है? कैसा लग रहा है अभी? कुछ ज्वाला कुछ कम हुई या ज्वाला उसी प्रकार है जो पहले थी? मैं ज़रा इसको देखता हूँ। अभी इसको ऑक्सीजन मिल रही है, इसलिए यह अभी मोमबत्ती जल रही है। अब ज़रा इसको हम इस ग्लास से ढक के देखते हैं। इस ग्लास से अच्छा मेरे पास एक जार है, इससे ढक के देखते हैं क्या होता है। मोमबत्ती जल रही है। इसके ज्वाला पर गौर कीजिएगा क्या होता है। ज्वाला कम होते चली जा रही है। अब धीरे धीरे मोमबत्ती बुझ गई। आप सोच सकते हैं ऐसा क्यों हुआ होगा। इसके अंदर वायु का प्रवेश नहीं हो रहा है। जितनी वायु थी इसमें, जितनी मात्रा ऑक्सीजन की थी, उतने देर तक मोमबत्ती जली, उसके बाद मोमबत्ती बुझ गई। तो आप सोच सकते हैं कि दहन के लिए क्या आवश्यक है। आप इस पर निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि दहन के लिए ऑक्सीजन का होना आवश्यक है। आइए दहन को समझने के लिए आपके पाठ्यपुस्तक में दी गई क्रियाकलाप संख्या तीन को करके देखते हैं। इसमें दहन के लिए क्या आवश्यक है, इसे समझने का प्रयास करेंगे हम लोग।
आपने पहले भी एक कागज़ को जलाते हुए देखा था, पुनः इस कागज़ को जला के देख रहे हैं। देखिए कितनी तेज़ी से ज्वाला के साथ ये कागज़ जल उठा। इसको बुझाते हैं। अब इसको हम थोड़ा सा एक और कागज़ लेते हैं, इसको पानी में भिगा लेते हैं। अब इसको जलाने का की कोशिश कर रहे हैं। देख रहे हैं क्या हो रहा है, तेज़ी से जल जल पा रहा है। जितनी जल्दी ये जला उतनी जल्दी क्या ये जल पाया? अनुमान लगाइए क्या हो रहा होगा, सोचिए इस पे। एक और हम काम करते हैं, ये आप देख रहे हैं ये कागज़ की कटोरी है, हमने बनाई है, कागज़ की कटोरी है। इसको हम देखते हैं, इसको ऐसे रख के देख रहे हैं, देखिए क्या होता है। ये पूरा धुआँ उठ गया और ये जल गया। इसको हम सावधानी से अब इसे बुझा दें पहले, क्योंकि कागज़ की कटोरी थी, जल गई। इसको हम बुझा देते हैं पानी से थोड़ा। करते समय सावधानी आवश्यक है। इस तरह के प्रयोग को, आग से संबंधित प्रयोग करने से के लिए हमें सावधानी बरतनी होगी। बुझ गया। एक दूसरी कागज़ की कटोरी लेते हैं, इसमें हम पानी डाल देते हैं। देखिए मैं पानी डाल रहा हूँ इसमें, और इसको अब मैं गर्म करने का प्रयास कर रहा हूँ। देखता हूँ क्या होता है। ये मैं ज्वाला के ऊपर इसे रखा। आपने देखा था पहले वाले कागज़ की कटोरी जल गई थी जल्दी से, लेकिन ये अभी नहीं जल रही है। ये इसका जो ताप है, ये कागज़ की कटोरी के माध्यम से आपने पढ़ा होगा ऊष्मा की संचरण की विधियाँ। ऊष्मा के संचरण की तीन विधियाँ थी, चालन, संवहन और विकिरण। यहाँ क्या हो रहा है कि ये जो ताप है, ये ऊष्मा जो है, ये सीधे कागज़ की कटोरी के माध्यम से चालन विधि द्वारा पानी में संचरण हो जा रहा है। तो ये हमारा कागज़ का कटोरी नहीं जल पा रहा है, बल्कि आप, मैं इसे छू के देख रहा हूँ तो ये पानी धीरे धीरे गर्म हो रहा है।
पानी इसमें पूरा गर्म होगा। अब आप इस पे सोच सकते हैं कि ऐसा क्यों हुआ होगा। पहले वाली कागज़ जो हमने जला के दिखाया था आपको, वो जल्दी जला। जब कागज़ को भिगाया तो वो नहीं जला, देर से जला। और इसमें भी अभी ये कागज़ के अंदर आप चाहें तो पानी को गर्म कर सकते हैं। हो सकता है ये पानी खौलने भी लगे। ये पानी गर्म होने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। यदि हम इसी तरह से गर्म करते रहें तो यह खौलने भी लगेगा। इसका क्या कारण हो सकता है? ये कागज़ के नहीं जलने, कटोरी के नहीं जलने का कारण ये इसके ज्वलन ताप है। यानी दहन के लिए तीन चीज़ें, तीन चीज़ों की आवश्यकता होती है। एक तो वायु और किसी पदार्थ का दाह होना तथा उसका ज्वलन ताप। ज्वलन ताप वह न्यूनतम ताप है जिस पे कोई पदार्थ जलना शुरू कर देती है। तो ये कागज़ को, खाली कागज़ की कटोरी में ज्वलन ताप कम था, लेकिन पानी होने के चलते इसका ज्वलन ताप बढ़ गया, इसलिए कागज़ की कटोरी नहीं जल रही है। आपने देखा कि दहन के लिए किन-किन चीज़ों की आवश्यकता होती है। दहन के लिए तीन चीज़ों की आवश्यक, आवश्यकता हुई। दहन के लिए पदार्थ का दाह होना, दहनशील होना। दूसरा, दहन के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता, और तीसरा ज्वलन ताप, जिससे कोई पदार्थ जिस ताप पर जलना प्रारंभ कर देती है। तो ये दहन के लिए तीन चीज़ों की आवश्यकता होती है। आइए दहन के लिए आपके पाठ्य पुस्तक में दी हुई क्रियाकलाप संख्या चार को करते हैं। ये मेरे हाथ में एक सूखी पत्ती है, इसको जला के देखते हैं। ये तुरंत जलना शुरू कर दिया। देखिए क्यों जलना शुरू कर दिया, आप सोच सकते हैं। ये जल रहा है अभी नीचे से भी, देखिए जलने लगा, तेजी से जलने लगा, तुरंत जलने लगा। अब हम एक कागज़ के टुकड़े को लेते हैं और इसको जलाते हैं। ये जल रहा है। अब इसको हम इस कपड़े से ढक देते हैं। क्या हुआ? वायु का संपर्क इसमें समाप्त हो गया और वायु के संपर्क नहीं होने के कारण ये बुझ गया होगा। देखिए क्या होता है, देखते हैं। देखिए कागज़ बुझ गया है, कपड़े को भी कुछ खास असर नहीं पड़ा कपड़े पर भी। इसी तरह से जब किसी व्यक्ति को के कपड़ों में आग पकड़ लेती है तो उसे हम लोग कंबल से ढक देते हैं उसे बुझाने के लिए।
तो वहाँ वायु का संपर्क समाप्त हो जाता है और वह आग बुझ जाती है। हम आग पर नियंत्रण कैसे पाते हैं? आमतौर पर आग बुझाने के लिए आग पर पानी डालते हैं। पानी ज्वलनशील पदार्थ को ठंडा करता है, जिससे उसका ताप उनके ज्वलन ताप से कम हो जाता है। जब ज्वलन ताप से कम हो जाता है, ऐसा करने से आग का फैलना रुक जाता है। दूसरा, जल वाष्प ज्वलनशील पदार्थ को घेर लेता है, जिससे वायु की आपूर्ति बंद हो जाती है और आग बुझ जाती है। जब किसी व्यक्ति को आग लग जाती है, जैसा कि आपने क्रियाकलाप में देखा था कि जलती हुई कागज़ पर जब मैंने कपड़ा रखा तो कागज़ जलती हुई बुझ गई। उसी तरह से जब किसी व्यक्ति को आग लग जाती है तो उसे कंबल से ढक दिया जाता है। कंबल से ढकने का कारण यह है कि वायु जिसमें ऑक्सीजन उपस्थित है के प्रवाह को कंबल द्वारा रोक देने से आग बुझ जाती है। आपने पानी से आग बुझाने के बारे में जान लिया है। यदि विद्युत उपकरण और पेट्रोल जैसे ज्वलनशील पदार्थों में आग लग जाए तो उसके लिए सबसे अच्छा अग्निशामक यानी आग बुझाने वाला कार्बन डाइऑक्साइड गैस होता है। एलपीजी की तरह कार्बन डाइऑक्साइड गैस उच्च दाब पर द्रव के रूप में सिलेंडरों में भरी जाती है। सिलेंडर से छोड़े जाने पर कार्बन डाइऑक्साइड गैस बहुत अधिक फैलती है और ठंडी हो जाती है। ऑक्सीजन से भारी होने के कारण कार्बन डाइऑक्साइड गैस आग को एक कंबल की तरह लपेट लेती है तथा ईंधन के ताप को भी नीचे ले आती है। इससे ईंधन और ऑक्सीजन के बीच संपर्क टूट जाता है, अतः आग पर नियंत्रण हो जाता है। कार्बन डाइऑक्साइड गैस का अतिरिक्त लाभ यह है कि सामान्यतः यह विद्युत उपकरणों को कोई हानि नहीं पहुंचाती। अब कुछ प्रश्नों के उत्तर दीजिए। दहन की परिस्थितियों की सूची बनाइए। दूसरा प्रश्न है, कारण बताइए। कागज स्वयं सरलता से आग पकड़ लेती है, जबकि पानी से भरी कागज की कटोरी आग नहीं पकड़ती। तीसरा प्रश्न है, समझाइए कार्बन डाइऑक्साइड गैस किस प्रकार आग को नियंत्रित करती है। अब आपके पाठ्य पुस्तक के क्रियाकलाप संख्या पाँच को, जिसमें एक पतले तांबे के तार को ज्वाला के पास ले जाकर देखते हैं क्या होता है, आप देखिएगा।
ये सबसे ज्वाला का सबसे ऊपरी भाग है। देखिए तार में क्या कुछ दिखाई दे रहा है। ये ला, तप्त लाल हो गया, आपको दिख रहा होगा। अब थोड़ा इसे नीचे करते हैं। अब क्या हुआ, दिख रहा है जो तप्त लाल था वो गायब हो गया। और एकदम अब इसको सबसे नीचे करके देखते हैं क्या होता है। देखिए इसका रंग कैसा हो गया। यहाँ पे ले जा रहे हैं देखिए, और पुनः फिर ऊपर ले जा रहे हैं तो क्या हो रहा है। इसका बारीकी से अवलोकन कीजिए। ये आपने देखा कि ये क्या हो रहा था। जब हमारा सबसे ऊपर वाला जो ज्वाला का जो सिरा था वहाँ पर उस उस क्षेत्र को अदीप्त क्षेत्र बोलते हैं, और वहाँ हमारा तांबे का जो तार था वो तब लाल दिख दिख रहा था। और जैसे हम उसको दीप्त क्षेत्र में ले गए जहाँ ज्वाला का रंग थोड़ा पीलापन लिए हुए था, तो वो हमारा काला होने लगा। तो सबसे ऊपरी जो क्षेत्र होता है वो अदीप्त क्षेत्र कहलाता है और वहाँ तेज़ी से कोई चीज़ जलता है। इसीलिए आप देखते होंगे जो सोने और चांदी का काम करते हैं वो फुकनी से जब सोने और चांदी को पिघलाते हैं तो फुकनी से फूकते हैं और सबसे ऊपर वाला जो क्षेत्र होता है उसी की ओर वो फूंकते हैं, ताकि उन्हें बहुत तेज़ उष्मा मिले, ज्वाला मिले। तो अब आपने समझा कि दहन के लिए किन किन चीज़ों की आवश्यकता होती है। वायु की आवश्यकता होती है, वायु में ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है, द, द, उस पदार्थ का दाह होना आवश्यक है और ज्वलन ताप भी आवश्यक है। आपने क्रियाकलाप में देखा दहन के लिए तीन परिस्थितियां आवश्यक हैं। पहला, पदार्थ का दहनशील होना, दूसरा, ऑक्सीजन का होना, तीसरा, पदार्थ का ताप उसके ज्वलन ताप तक पहुंचना। आपने क्रियाकलाप में यह भी देखा कि विभिन्न पदार्थ विभिन्न ताप पर आग पकड़ते हैं, जैसे सूखा कागज़, भीगा हुआ कागज़, मैग्नीशियम का फीता इत्यादि।
ज्वलन ताप, वह न्यूनतम ताप जिस पर कोई पदार्थ जलने लगता है उसका ज्वलन ताप कहलाता है। दहन के प्रकार। पदार्थ के तेजी से जलने को तीव्र दहन कहते हैं, जैसे गैस का दहन। इस प्रकार का दहन जिसमें पदार्थ बिना किसी प्रत्यक्ष कारण के अचानक लपटों के साथ जल उठता है, स्वतः दहन कहलाता है। जैसे फास्फोरस जो कमरे के ताप पर वायु में जल उठता है। पटाखा के जलने और लकड़ी के जलने में आपने क्या अंतर देखा है? जो पदार्थ अचानक अधिक गर्मी, रोशनी और आवाज़ के साथ जलते हैं उसे विस्फोट कहते हैं, जैसे पटाखा का दहन। तो आइए अब हम यह देखते हैं कि हमने इस पाठ से क्या सीखा। हमने सीखा वायु में जलने वाले दहनशील या दाह्य पदार्थ जिसे ईंधन भी कहते हैं, वायु में नहीं जलने वाले अदहनशील अदाह्य पदार्थ, दहन क्या है, दहन के लिए आवश्यक तीन परिस्थितियां कौन सी हैं, ज्वलन ताप किसे कहते हैं, आग पर नियंत्रण कैसे किया जाता है, दहन के प्रकार तीव्र दहन, स्वतः दहन और विस्फोट। तो बच्चों, हमने सीखा दहन के लिए ऑक्सीजन, ज्वलन ताप और पदार्थ का दाह्य होना आवश्यक है। तो मुझे उम्मीद है कि आप अपनी पाठ्यपुस्तक को देखेंगे और इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। धन्यवाद।
इस प्रसारण से संबंधित सुझाव, अपने प्रश्न इत्यादि आप हमें J C E R T R G at the rate Gmail dot com तथा टोल फ्री नंबर एक आठ शून्य शून्य पाँच सात दो आठ पाँच आठ पाँच पर संपर्क कर सकते हैं।